आज बन बात करेंगे एविक्सिया लाइट के बार में कम्पनी का स्टोक 2.71 पर ट्रेड कर रहा है लास्ट ट्रेडिंग सेजन में 2.17% की गिरावट यहाँ पर इसी स्टोक में देखने हुं मिली थी बात करें, यह पर बात करेंगे यह लाइट के अंदर आपको यहाँ बंगे है यह लाग के अंदर आपको देखने को मिल रहा है और फर्स्टली अगर देखे तो कम्पनी की revenue from operation से अगर बात करें तो तो कम्पनी ने अच्छा खासा revenue आपको देखने को मिल रहा है 256 लाग का company ने revenue यहां पर जनरेट किया है जो कि पिछले quarter की तुल्णा में अगर देखे त तो यहां पर जो है कंपनी का रेवेन्यू 1817,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 तो इस quarter के अंदर incomeade total when the expense यहाण पर कौविस सोAm्वाटसी लाख रूपे यापको लाकई का देखने हुग मिलें और उससे पहले पिछले साल के क्वाटल थारा Specs तो तक आपको देखने को मिलें यानि पिछले को आपको आपको काफी बढ़ी यहां पर जादा आपको देखने मिल रहे हैं क्योंकि आठ सो लाग रूपे तक यहां पर पर یہांपर कम्प्नी का यानि यह आपको profit before tax आपको देखने को मिला है after tax कि अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि profit loss for the period of the continuing operations इसके अंदर आप देख सकते हैं कि total profit आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है वह 37,00,00,00 पिछले quarter के अंदर 92,00,00,00 पिछले quarter के अंदर 19.20,00,00,00 पिछले quarter के तुलना में यहाँ पर net profit कम हुआ है आपके total income की बात करें अधर comprehensive income की तो वहाँ पर company जो total income में आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे है 36,60,00,00 पिछले quarter के अंदर 92,53,00,00 पिछले quarter के अंदर 16,76,00,00,00,00 पिछले quarter के अंदर देखने को मिल रहे हैं लेकिन पिछले quarter के तुलना में यहाँ पर काफी बड़ी चीज समझने वाली यहां पर है जो company अपना ओप्रेस्टन सी यानि company के यहां पर sales के अंदर भी यहां पर अच्छी इंप्रोव आपको देखने को मिले जिसके करने यहां पर जो total income है उसमें अच्छा आपको जंप देखने को मिला है अगर year on year अगर अपने बात करें तो पिछ देख सकते हैं और यहां अगर अगर तक्या है यहां पर यहां पर जो period of the continue इसके अंदर अगर आपने देखते हैं तो यहाँ पर आप अगर देखें तो company को पिछले साल 80 लाग रुपय का profit वाता है वो बढ़कर 198 लाग यानि company का जो profit है दुगने से भी ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है यानि अच्छा खासा company ने year on year perform किया है और उसके बाद में यहाँ पर कमनी ने quarter on quarter भी अच्छा यहाँ पर operating profit जो है operating revenue यहाँ पर जनेरेट किया है जो एक positive indicator आप मान सकते है उसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर यह revenue आपको देखने को मिल रहा है और यह revenue आपको continuously इस साल लेकिन सबसे इंपोर्टेंट चीज अगर देखें और उसके साथ अगर net profit देखा जाए तो net profit company का 80 लाग रुपई से बढ़कर 198 लाग यानि दो करोड के आसपास company का net profit आपको देखने को मिल रहा है और पर यहाँ पर यहां पर लाष्ट क्वाटर के अदर मार्ट 2023 में कर देखें तो फिर से स्टेक कम हुआ और उसके ब्लेश से लिए आपको सब्सेश्य आपको इंप्रोफित कम हुआ लेकिन यह अच्छा-इसा प्रोफित आपको देखने को मिल रहा है और बात अगर लॉंग प्रोस्पेक्टेस की करें, तो कमने ने यह अच्छा है यहाँ पर प्रोफिट दिया, जो सबसे इंपोर्टेंट आपको है, किसी भी कमने के लिए फाइनेंसिल के रिजल्ट के वे आप मान सकते हैं और उसके साथ एक पोजिटिव इंडिकेटर कमने ने आपर जो टोटल रिवेन्वी आपर इंपोर्व होता नज़राया है I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा Keep supporting